नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश एनएचएम द्वारा Staff Nurse की पोस्ट के लिए आपका जो एग्ज़ाम है सात फरवरी 2023 को कंडक्ट कराया जाने वाला था। फिर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिली कि जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया, एग्ज़ाम का पेपर यहाँ पे लीक हो चुका है और इसके चलते जो है नोटिस यहाँ पे जारी हुआ, जिसमें ये लिखा गया कि एग्ज़ाम को यहाँ पे कैंसिल किया जा रहा है, निरस्त यहाँ पे किया जा रहा है। दोस्तों आज का ये जो अपडेट है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें मैं सात से आठ न्यूज़पेपर की इंफॉर्मेशन आपके साथ यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ कि किस तरीके से ये स्कैम यहाँ पे चल रहा था, किस तरीके से जो है ये पूरा जो है फर्जीवाड़ा यहाँ पे चल रहा था, तो ये जानकारी आपको मिलेगी। और दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ एक्शंस भी यहाँ पे लिए गए अलग-अलग जगह, जैसे कि देखिए ग्वालियर में यहाँ पे एक्शन यहाँ पे लिया गया। तो ऐसे ऐसे मध्य प्रदेश के अलग-अलग ज़िलों में अलग-अलग जगहों पे जो है यहाँ पे कार्रवाई की गई। तो ये जानकारी भी आपको इसमें यहाँ पे मिलने वाली है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि कितने स्कैमर्स, कितने यहाँ पे लोग यहाँ पे इस फर्जीवाड़े में लिप्त थे। और बताना चाहता हूँ उसमें लड़के भी इस फर्जीवाड़े में यहाँ पे पकड़े गए, साथ ही साथ लड़कियाँ भी इसमें जो है फर्जीवाड़े में यहाँ पे पकड़ी गई हैं। तो सारी जानकारी जो है हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में कवर करेंगे। बिल्कुल आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, पूरी जानकारी आपको इसमें मिल जाएगी। सबसे पहले देखिए आप लोग हेडिंग भी पढ़ें, लिखा है PAPER LEAK, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में मिल रहे एनएचएम के पेपर, सूचना मिलने पर ग्वालियर में ताबड़तोड़ छापेमारी। तो दोस्तों देखिए सात फरवरी 2023 को ये इन्फॉर्मेशन अपडेट यहाँ पे कर दी गई। और जैसा कि लिखा है पंद्रह पंद्रह लाख, तो देखिए पंद्रह लाख रुपए में जो है इन पेपर्स का सौदा यहाँ पे किया जा रहा था। और जैसी सूचना मिली ग्वालियर की जो पुलिस है इन लोगों ने यहाँ पे छापेमारी कर दी। और ये जो इन्फॉर्मेशन है मैं नहीं कह रहा हूँ, आप लोग देखिए हेडिंग भी पढ़ें, यहाँ पे लिखा है एनबीटी, तो नव भारत टाइम्स द्वारा ये अपडेट आपको दिया जा रहा है। तो चलिए पूरी जानकारी हम लोग इसको यहाँ पे रीड कर लेते हैं, क्या इन्फॉर्मेशन रहेगी। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा है ग्वालियर में एनएचएम संविदा Staff Nurse भर्ती परीक्षा के PAPER LEAK हो गए। इसके बाद ग्वालियर में हड़कंप मच गया। पुलिस ने इस मामले में सात लोगों को पकड़ा है, साथ ही सॉल्वर लड़के लड़कियों को भी पकड़ा है। तो देखिए सॉल्वर्स यहाँ पे पकड़े गए जो एग्जाम को यहाँ पे सॉल्व यहाँ पे करा करा रहे थे, और इसमें लड़के भी थे और इसमें लड़कियाँ भी यहाँ पे लिप्त यहाँ पे पाई गई। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए हेडलाइंस के तौर पे लिखा है एनएचएम संविदा Staff Nurse भर्ती परीक्षा का पर्चा लीक, ग्वालियर पुलिस ने सात लोगों को गिरफ्तार किया, सभी आरोपियों से पुलिस पूछताछ कर रही है, सॉल्वर लड़के लड़कियों को भी हिरासत में ले लिया गया है। थोड़ा और नीचे बढ़ाते हैं तो ये फोटो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से जो है सेंटर्स पे पुलिस ने यहाँ पे कार्रवाई यहाँ पे की।
इसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है, एमपी में ग्वालियर में पुलिस ने एनएचएम PAPER LEAK होने के मामले में सात लोगों को गिरफ्तार किया। इसके अलावा पुलिस ने परीक्षा के दौरान पेपर सॉल्व करते हुए पंद्रह लड़कियों और ग्यारह लड़कों को भी पकड़ा है। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह लड़कियाँ थी और इसमें देखिए ग्यारह लड़के इसमें यहाँ पे शामिल थे, जिनको यहाँ पे पेपर सॉल्व करते हुए यहाँ पे पुलिस ने पकड़ लिया। लिखा है, पुलिस इन सभी से पूछताछ कर रही है। इनके तार मध्य प्रदेश के भोपाल, इंदौर, जबलपुर और सागर से जुड़े हुए हैं। मंगलवार को ग्वालियर में नेशनल हेल्थ मिशन की परीक्षा के लिए चार सेंटर बनाए गए थे। तीन सेंटर बड़ा गांव रोड पर बनाए गए, जबकि एक सेंटर थाटीपुर इलाके में बनाया गया था। तो इस सेंटर्स की जानकारी भी यहाँ पे दे दी गई। और ये जो स्कैम है देखिए, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, सागर, ये सभी से यहाँ पे जुड़ा हुआ था और सॉल्वर्स यहाँ पे जो है एग्जाम को यहाँ पे सॉल्व यहाँ पे करा रहे थे। इसके बाद देखिए लिखा है, ग्वालियर पुलिस को इस बात की सूचना लगी कि कुछ लोग नेशनल हेल्थ मिशन का पेपर पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में बेच रहे हैं। यह जानकारी मिलते ही ग्वालियर पुलिस सक्रिय हो गई। ग्वालियर पुलिस ने अलग-अलग स्थान पर छापा मारकर सात लोगों को पकड़ा है, जिन पर पेपर बेचने का आरोप है। नेशनल हेल्थ मिशन का यह पेपर साढ़े तीन बजे होना था। PAPER LEAK होने की जानकारी मिलने पर सक्रिय हुई पुलिस ने अब तक ऐसे पंद्रह लड़कियों और ग्यारह लड़कों को भी पकड़ा है, जो परीक्षा के दौरान पेपर यहाँ पे सॉल्व यहाँ पे करा रहे थे। इसके बाद देखिए लिखा है, पुलिस ने अब तक जो जानकारी दी है उस हिसाब से प्रारंभिक पूछताछ में यही सामने आया कि पेपर बेचने वाले गिरोह के तार भोपाल, इंदौर, जबलपुर, सागर से जुड़े हुए हैं। PAPER LEAK होने की खबर से हड़कंप मचा है। फिलहाल पुलिस कुछ और लोगों को भी गिरफ्तारी के प्रयास में जुटी है। वहीं पुलिस इस कार्रवाई के ग्वालियर में हड़कंप मच गया। इस रैकेट से जुड़े लोग अब पूछ रहे हैं, अब छुप रहे हैं। कथित तौर पर यह बताया जा रहा है कि गिरोह से कुछ बड़े लोग भी जुड़े हैं, जिन तक पुलिस पहुँचने की कोशिश यहाँ पे कर रही। अभी जो लोग पकड़े हैं वो उस मामले में यहाँ पे जो है शामिल यहाँ पे कर लिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगली इन्फॉर्मेशन है वो रहेगी दैनिक भास्कर न्यूज़ के माध्यम से। इसमें देखिए लिखा है, स्टाफ नर्स परीक्षा का PAPER LEAK, एग्जाम निरस्त। तो आइए इनका भी जो है आर्टिकल हम लोग यहाँ पे रीड करेंगे। देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे लिखा है, ग्वालियर में एनएचएम की संविदा स्टाफ नर्स परीक्षा का PAPER LEAK, एग्जाम निरस्त। थोड़ा और इसको यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे बढ़ाते हैं। लिखा है, मध्य प्रदेश की सात फरवरी को आयोजित संविदा स्टाफ नर्स की भर्ती परीक्षा का पर्चा लीक होने के कारण एग्जाम को निरस्त कर दिया। ग्वालियर की डबरा पुलिस और क्राइम ब्रांच ने इस मामले में सात लोगों को टेकनपुर की होटल से पकड़ा है। आरोपियों में दो लोग उत्तर प्रदेश, दो लोग हरियाणा और तीन आरोपी ग्वालियर में रहने वाले थे। तो देखिए यहाँ पे भी स्कैम चल रहा था। डबरा पुलिस ने कार्रवाई यहाँ पे की है और ऐसे में सात लोगों को यहाँ पे पकड़ लिया और ये सात लोग जो है टेकनपुर के होटल में यहाँ पे पकड़े गए हैं। लिखा हुआ है दो लोग उत्तर प्रदेश के हैं, दो लोग हरियाणा के हैं और तीन लोग इसमें ग्वालियर के रहने वाले हैं। इसके बाद देखिए लिखा है, आरोपियों ने पंद्रह लाख रुपए में पेपर खरीदा था।
परीक्षा निरस्त करने की पुष्टि एनएचएम मध्य प्रदेश के मुख्य प्रशासकीय अधिकारी के के रावत के आदेश से हुई, जो परीक्षा एजेंसी में एमडी को लिखा गया। पकड़े गए संदिग्ध इलाहाबाद में रहने वाले बताए जा रहे हैं। तो देखिए, इससे पहले वाली जो इन्फॉर्मेशन थी वो ग्वालियर की थी और ये वाली इन्फॉर्मेशन डबरा पुलिस द्वारा ये जो है यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे कार्रवाई यहाँ पे की गई। इसमें सात आरोपी यहाँ पे पकड़े गए। अब हम लोग बढ़ते हैं एक और अगली इन्फॉर्मेशन की ओर। दोस्तों, जो अगली इन्फॉर्मेशन है ये हिंदुस्तान न्यूज़ के पेपर के माध्यम से है। इसमें भी लिखा है, नेशनल हेल्थ मिशन भर्ती परीक्षा स्थगित कर दी गई। ग्वालियर पुलिस की क्राइम ब्रांच ने पेपर जो है पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में बेचने वाले आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। सभी आरोपी टेकनपुर डबरा के कृष्णा होटल में ठहरे थे। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने होटल के चारों तरफ से घेरकर सभी छह मुन्ना भाइयों को गिरफ्तार कर लिया। सभी आरोपी उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के रहने वाले हैं। बताया गया है कि PEPER LEAK होने के बाद नेशनल हेल्थ मिशन में सूबे में भर्ती परीक्षा को तत्काल कैंसिल यहाँ पे कर दिया। इसके बाद देखिए लिखा है, इसके बाद शाम तीन बजे से दूसरा पेपर होना था, लेकिन उससे पहले ही PEPER LEAK हो जाने की खबर सामने आने लगी। PEPER LEAK होने की जानकारी सामने आने के बाद दोनों परीक्षाओं को निरस्त यहाँ पे कर दिया। देखिए इसमें यहाँ पे लिखा है दोनों परीक्षाओं को, तो ये साफ-साफ ये दर्शा रहा है कि दोनों शिफ्ट का एग्ज़ाम जो है यहाँ पे कैंसिल यहाँ पे है और निरस्त यहाँ पे कर दिया गया। ग्वालियर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि कुछ घंटे बाद एनआरएचएम के Staff nurse की भर्ती परीक्षा होने की अचानक क्राइम ब्रांच को खबर मिली कि कुछ लोग परीक्षा के पेपर यहाँ पे बेच रहे हैं। तो क्राइम ब्रांच को इन्फॉर्मेशन मिली कि पेपर यहाँ पे बिक रहे हैं, इसी के थ्रू जो है स्टेप को यहाँ पे उठाया गया, पुलिस ने यहाँ पे जो है कार्रवाई की। और भी देखिए इसमें जो इन्फॉर्मेशन है, आरोपियों ने अपने वाहन से छात्रों को लाने ले जाने की भी व्यवस्था की थी। तो देखिए जो आरोपी थी तो उनको जो ट्रैवल करने का था तो उन्होंने ही ये व्यवस्था यहाँ पे पूरी की। पुलिस इस बात की जानकारी में जुटाने में लगी है कि आरोपियों के किन किन युवकों से परीक्षा का पेपर भेजा था, किन किन युवकों को मीन्स कौन कौन से कैंडिडेट्स को एग्जाम का पेपर भेजा था। आरोपियों ने रात में परी-, परीक्षार्थियों का पेपर के जवाब रटवाए थे। मीन्स एक रात पहले ही पेपर उनको मिल गया था और लिखा हुआ है आरोपियों ने रात में ही मतलब परीक्षार्थियों को पेपर के जवाब यहाँ पे रटवा दिए थे कि इजीली तरीके से जो है इसको याद कर लें और इसको बड़े आराम से जो है, अ, सॉल्व कर लें। बताया जाता है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के संविदा Staff nurse की भर्ती परीक्षा होनी थी। इसके तहत ग्वालियर में बड़ागांव रोड पर आना बिजौली अंतर्गत स्थित तीन शैक्षणिक संस्थाओं में इस परीक्षा के केंद्र बनाए गए थे। इसके अलावा एक केंद्र ग्वालियर शहर में थाटीपुर स्थित एक स्कूल में बनाया गया था। तैयारियां पूरी हो गई थी। यह परीक्षा मंगलवार को तीन बजे से होनी थी, लेकिन अचानक क्राइम ब्रांच को PEPER LEAK होने की खबर मिली और आरोपियों को धर दबोचा।
बाद में इस परीक्षा को निरस्त कर दिया। भर्ती परीक्षा का जो पेपर सुबह हो चुका है उसे भी निरस्त यहाँ पे कर दिया गया। तो देखिए इससे आपका डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया था। भर्ती परीक्षा का जो पेपर सुबह वाली शिफ्ट में हुआ था उसको भी निरस्त यहाँ पे कर दिया गया। तो काफ़ी कैंडिडेट्स को डाउट था कि फर्स्ट शिफ्ट का हुआ है या फिर सेकंड शिफ्ट का हुआ है, तो दोनों शिफ्ट को शिफ्टों के जो है पेपर यहाँ पे निरस्त यहाँ पे कर दिए गए। ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें यहाँ पे दे दी गई है। अब आप सभी लोग यहाँ पे देखें, जो नेता लोग हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, उनकी क्या प्रतिक्रिया यहाँ पे रही इस स्कैम को लेकर। देखिए लिखा है, एमपी में Nurse भर्ती PAPER LEAK मामले में सियासत, नेता प्रतिपक्ष ने लगाए गंभीर आरोप, कहा माफिया और सरकार के बीच गठजोड़, बीजेपी ने किया पलटवार। तो देखिए इसमें क्या जानकारी है, इसको मैं थोड़ा नीचे की तरफ यहाँ पे स्क्रॉल कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जानकारी इसमें आपको दे दी गई। तो यहाँ पे देखिए ट्वीट करके लिखा है, मध्य प्रदेश में फिर हुआ PAPER LEAK, आज संविदा Staff NURSE का PAPER LEAK हो गया। वाह शिवराज जी, पहले तो पेपर के लिए तारीख पर तारीख देते हैं, फिर PAPER LEAK करवा देते हैं। मध्य प्रदेश के एक परीक्षा भी सही तरीके से पूर्ण नहीं हो रही। तो ये जो है अलग-अलग जो है नेता प्रतिपक्ष द्वारा ये रिस्पॉन्स यहाँ पे दिए जा रहे हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन भी मैंने आपको यहाँ पे दे दी। इसके बाद लिखा है, वहीं बीजेपी नेता ने कहा कि ग्वालियर में PAPER LEAK होने की जानकारी मिली है, सरकार इसको लेकर गंभीर है, जो भी दोषी हैं उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। आगे लिखा है, उन पर कड़ी कार्रवाई होगी, छात्रों के भविष्य के साथ कोई कुठारघात नहीं होगा, जो भी इसमें लिप्त पाया जाएगा कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। वहीं कांग्रेस के आरोपी पर आरोपों पर पलटवार करते हुए सलूजा ने कहा कि कांग्रेस के समय में ऐसे काम होते थे जिसलिए लोगों को संस्करण मिलता था। शिवराज सरकार वह सरकार है जिसने ऐसे मामलों में दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई यहाँ पे की है। तो देखिए अलग-अलग रिस्पॉन्सेज जो है यहाँ पे दिए जा रहे हैं अलग-अलग लोगों द्वारा। अब आप सभी लोग यहाँ पे देखिए एक और न्यूज़ देखें, लिखा है एमपी में संविदा Staff NURSE का PAPER LEAK, एग्जाम निरस्त, भोपाल में प्रदर्शन, ग्वालियर में सात गिरफ्तार, जबलपुर तक फैला रहे फैला है नेटवर्क। तो जबलपुर तक ये जो है इस नेटवर्क यहाँ पे फैला हुआ था। इस फोटो में देखिए यहाँ पे पुलिस ऑफिशियल्स यहाँ पे बैठे हुए हैं। यहाँ पे देखिए नीचे जो है अधिकारी हैं पुलिस के, और जो पीछे जो यहाँ पे जो लोग हैं इन्हीं सब के द्वारा जो है कार्रवाई यहाँ पे की जा रही है। इसमें भी देखिए क्या लिखा है, एमपी में नेशनल हेल्थ मिशन आज होने वाली संविदा Staff NURSE की भर्ती परीक्षा का PAPER LEAK हो गया, इसके चलते एग्जाम को निरस्त कर दिया। इस मामले में परीक्षार्थियों ने भोपाल में प्रदर्शन किया। वहीं दूसरी ओर ग्वालियर क्राइम ब्रांच की टीम ने यूपी के सात संदिग्धों को गिरफ्तार किया जो टेकनपुर के एक होटल में रुके थे, जिसमें यूपी के दो, हरियाणा के दो और आरोपी तीन ग्वालियर के रहने वाले थे। तो वही सेम बात है। और यहाँ पे देखिए जो लड़के हैं, पंद्रह लड़कियाँ हैं और ग्यारह लड़के हैं, ये एग्ज़ाम को जो है सॉल्व कराते हुए जो है पकड़े गए हैं।
और शुरुआत में बोला गया कि जो आपका एग्ज़ाम का जो पेपर था पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में जो है इसका यहाँ पे सौदा हुआ। इसके बाद दोस्तों देखिए क्या लिखा है, गैंग ने यहाँ से खरीदा पर्चा। तो दोस्तों ये जो एग्ज़ाम का पेपर है कहाँ से मिला? देखिए लिखा है, पुलिस को पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि उन्होंने पर्चा strategic alliance management services private limited नामक की कंपनी की वेबसाइट से ऑनलाइन खरीदा था। तो दोस्तों देखिए आपको मालूम है कि ये जो एग्ज़ाम है सैम्स कंडक्ट यहाँ पे करा रहा था, तो वही लिखा है strategic alliance management service private limited. तो इनके द्वारा बोला जा रहा है कि कंपनी की वेबसाइट से ऑनलाइन खरीद लिया इन लोगों इन लोगों ने ये एग्ज़ाम पेपर। यह कंपनी सरकारी विभागों में रिक्रूटमेंट कंसल्टिंग का काम करती है, इसके बदले में पंद्रह लाख रुपए चुकाए हैं। हालांकि यह स्पष्ट नहीं हो पाया कि कंपनी के पास पर्चा कहां से आया है, क्योंकि मामले में कंपनी से संबंधित कोई नहीं मिला है। पुलिस अब मामले में कंपनी के अधिकारियों की भूमिका की भी यहाँ पे जांच यहाँ पे कर रही है। इसके बाद देखिए लिखा, इन शहरों में फैला नेटवर्क। पुलिस अधिकारियों की माने तो गैंग का जबलपुर, भोपाल, इंदौर ये नेटवर्क यहाँ पे फैला है। यहाँ पर गैंग के सदस्य सक्रिय हैं जो इस तरह की परीक्षाओं के पेपर बेचते हैं। तो दोस्तों देखिए बहुत ही बड़ा फर्जीवाड़ा था। अच्छी बात ये हुई कि फर्जीवाड़ा यहाँ पे सामने आ गया, किसी के साथ यहाँ पे गलत नहीं हुआ, किसी को जो है गलत तरीके से ये जॉब यहाँ पे नहीं मिली। इस चीज़ की खुशी यहाँ पे रहने वाली है। हालांकि कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पे थोड़ा परेशानी का सामना करना पड़ा कि एग्ज़ाम सेंटर तक गए, एग्ज़ाम सेंटर पे जाके काफ़ी कैंडिडेट्स ने फर्स्ट शिफ्ट का भी पेपर दे दिया। फिर उसके बाद सेकंड शिफ्ट के कैंडिडेट्स भी शामिल हुए, तो वो सेकंड शिफ्ट के कैंडिडेट्स एग्ज़ाम नहीं दे पाए, तो उनको निराश होकर वापस जो है लौटना पड़ा। तो काफ़ी दिक्कतों का सामना कैंडिडेट्स को यहाँ पे भले ही करना पड़ा, लेकिन अच्छी बात ये हुई कि ये जो है स्कैम है ये सामने यहाँ पे निकल के आया और सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को यहाँ पे इसमें दे दी गई है। बाकी आगे देखते हैं, जो भी जानकारी वेबसाइट पे आती है, जो भी इन्फॉर्मेशन मध्य प्रदेश एनएचएम द्वारा दी जाती है, तो वो कुछ समय में आपको अपडेट प्रोवाइड कराया जाएगा और जो भी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी मैं आपको जानकारी ज़रूर दूंगा। आप लोग हमारे चैनल से ज़रूर यहाँ पे जुड़े रहें। कुछ भी जानकारी अगर आपको इस वीडियो से मिली है तो आप चाहें तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जैसे कोई अपडेट आता है, कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है, इससे संबंधित आपको जानकारी जरूर मिलेगी। इसी वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें, हर इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.